इन दिनों kangana ranaut अपनी फिल्म dhaakad को लेकर काफ़ी चर्चा में बनी हुई है। फिल्म थिएटर में रिलीज होने जा रही है। ये फिल्म दो हज़ार इक्कीस को रिलीज होगी, यानी कि एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को ये फिल्म थिएटर में रिलीज होगी। इस बीच फिल्म से arjun rampal का लुक सामने आ गया है। अर्जुन इस फिल्म में विलन के रोल में हैं। पोस्टर में Arjun leather jacket, black shades और हैट लगाए दिख रहे हैं। उनका लुक काफ़ी डार्क है। arjun rampal के शरीर पर टैटू भी देखे जा सकते हैं। arjun rampal ने पोस्टर को शेयर करते हुए लिखा, बूम, बुराई का नया नाम है रुद्रवीर। इस फिल्म में arjun rampal का नाम रुद्रवीर है। सुपर एक्साइटेड हूँ और उन्होंने बताया कि मैं इस फिल्म को लेके काफ़ी सुपर एक्साइटेड हूँ इस रोल को निभाने के लिए, जो कि एक समय में खतरनाक, घातक और शांत होगा। dhaakad एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को रिलीज होगी। फिल्म में अर्जुन के किरदार का नाम रुद्रवीर होगा। इस फिल्म में kangana लीड रोल में है। स्पाई एक्शन फिल्म में kangana ranaut एक स्पेशल एजेंट अग्नि के रोल में दिखेंगी। kangana ranaut का भी फिल्म से लुक आउट हो चुका है। फिल्म के पोस्टर में आप kangana को तलवार हाथ में लिए बैठे देख सकते हो। उनके बैकग्राउंड में लाशों के ढेर लगा हुआ है, जिससे पता चलता है कि kangana का किरदार काफ़ी दमदार होने वाला है। बता दें कि dhaakad को sohel maklai प्रोड्यूस कर रहे हैं और इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं razneesh ghai अक्का राजी। फिल्म को विश्व स्तर का बनाने के लिए इसमें जाने माने अंतर्राष्ट्रीय डी ओ पी टेट्सुओ नागाटा को भी लिया गया है। पिछले काफ़ी दिनों से kangana ranaut हमेशा चर्चा में रही। अपने ट्वीट को लेकर काफ़ी वो एक्टिव भी रहती है और काफ़ी विवादों से भी उनका नाता रहा है। और काफ़ी दिनों बाद ये फिल्म dhaakad जो इस साल रिलीज होगी। अब देखना होगा कि kangana ranaut इस फिल्म से लोगों के दिल में कितनी जगह बना पाती है।